हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मेरे करियर में ये पहली वार था कि हम अपने ही डिपार्टमेंट के अपने ही साथी की इन्वेस्टिकेशन का सच पता कर रहे थे रात की अंधेरे में मौत का साया बन कर आता है एक नहीं बलकि पाच मासूम लोगों की निर्मम हत्या कर चुका है जनता अपनी सुरक्षा का इंतजाम खुद करने को मजबूर है और इतनी डरी हुई है कि किसी निर्दोश इंसान की जान लेने से भी नहीं चूक रही इस दह्षत ने इस मौत केस ओदागर को एक नया नाम दिया है रिप्टी, अरियोम की फाइल लेकर आना सर्थ, मैंने ये केस पड़ा है, क्लाइन्ट से बात भी किये ये उतना बड़ा केस नहीं है, छोटा-मोटा फ्रॉड का केस है अच्छा सर्, मैं आपके अंडर दो साल से बहुत कुछ सीख रही हूँ अगर आपको ठीक लगे तो, क्या मैं ये केस देख सकती हूँ, I mean, हैंडल कर सकती हूँ मैंने दीनानाथ की नहीं, हरियोम की फाइल मंगाया थी, जाओ, सही फाइल लेकर आओ सुर्य, सर्. दो साल में केस के फाइल के बारे में पता नहीं, और केस चाहिए इन्में पता है, कोई काम ही नहीं है, बस टाइपिंग करना अनाची है तुम्हें, और क्या, इसके तो फैसे कमा आरी हैं हैंड़ा, इस इंसान को ना में छोड़ूंगी नहीं, देखना, इसको एक छोड़ दियाना, मेरा अभी नाम दीप्ती नहीं है, पताती हूँ मैं इसको. अरे, दीप्ती, बेटा, इतना गुस्सा लेप्टॉप पे? गुस्सा ना, पापा, मैं अपने सीनियर्स पे निकालूँगी, दीना नाथ की फाइली मंगवाई थी उसमें, पर एंड मौके में मुझे नीचा दिखाने के लिए जुट बोल दिया. दो साल से पापा, दो साल से असिस्टिंट के नांपे टाइपिस मना के रख्या है मुझे. अरे, बेटा, मैं तो कहती हूँ कि एससी नौकरी को लात मारतो. और वैसेभी, शादी के बाद कौन साथ नौकरी कर रहा है? घर पे ही तो रहा है, नहीं? मम्मा. हाँ, जैसे यह आपके सहब जादे, पूरा दिन घर में पड़े पड़े, मोबाइल से दुष्मनी निकालते हैं. अरे, आप घोम पे रिके हमारे पीछे क्यों पड़ते आते हैं? अरे, अपा हमारे पास में एक बहुत बड़िया बिजनिस प्लान है, पस एक बार फाइनेंसर मिल जाए, कुल 5,00,00 रुपे की जोरुत है? अरे, एक खयाली पुलाव से बहार निकलो, और कुछ काम धंदा करो, समझ में आया? आप लेकिन इसके साथ हमेशे ऐसी क्यों करते हैं? जब देखो, इसके पीछे पढ़ जाते हैं. अरे, बेटा, छोड़ना क्यों? कहीं और जाओगी, तो फिर चुरुवात करनी पड़ेगी. यहीं टिकी रहो, आखर कुछ सीख ही रही हो ना, कुछ जातों नहीं रहा है आपका. कितना सीखूंगे पापा, अब मुझे केस चाहिए. केस भी मिलेगा, एक दिन इतना केस मिलेगा कि रातो रात तुमारा नाम होगा. जज, वकील, क्लाइंट, सब तुमारे आगे पीछे होंगे. डगना पापा, मैं सत्य नारा इनको अमना अससेस्टन्ट बना के बहुत सुनाओंगी. बिल्कुल सुनाना. मगर यह ऐसा उदास्चिर अच्चा नहीं लगता है. एक बार फिर से मुस्कुरा दे मेरा बेटा, मेरा बेटा. मेरा बेटा. मडम जी, यह देखे, यह देखे, कितना प्यारा कलर है. एक मिनट मडम. हलो, अरे ग्यान भाइसाब, नमस्कार, कैसे याद किया? यह बताने के लिए फोन किया था कि संड़े हमें शोरूम चलना है. शोरूम? किसलिए? अभी इशादी में जो आप हमें गाड़ी देगे, उसकी बुकिंग नहीं मिल रही थी. तो मेरे एक दोस्त ने जुगार लगाया है, अपना काम हो जाएगा. पर भाई साब, गाली की तो कोई बात ही नहीं हुई थी? अरे तो शादी भी थी कहां होई अभी थक? अभी बात कर लेते हैं, वैसे मैं हमने कुण सा हेलिकपटर मांगा आपसे? पापा, इस सब की क्या जो रहो थे? आप क्यूं बेकार में लोगों को? तुछ उब्या, टेकदे हम, एक तो लड़की तुझे पसंद है, इसलिए आलग जाती में शादी करने के लिए हम तयार होगे. अब इन्हें भी तो कुछ करना है पड़ेगा ना? भाई साब, इतनी महेंगी गाली हम कहां से देंगे? भाई साब, हम गरीव आदमी हुएं. अभी आप देख लीजेगा, मुझे दो कार चाहिए. बागी आपके मर्जी. मर्जी नहीं, सबर्दस्ती है यह. नहीं करने है मुझे ये शादी बापा. अप्लीज उनलोगों को जाके बता दीजिए. देखो बिटा, जिद नहीं करते हैं. शादी ब्यामें तो लेन दिन चलता ही है, सौरभ इतना अच्छा ललका है. और तुम पसंद भी करती है? पापा, आपसे हमारे बिजनस के लिए 5 लाग रुपे नहीं हो रहे है. और दी को 20 लाग रुपे की गाड़ी दे रहे हैं. हाँ, क्योंकि ये तुम्हारी तरह बिस्तर पे पड़े-पड़े, खयाली पुलाओं नहीं पकाती है. पापा, फाइनल है, मुझे ये शादी नहीं करनी. आप उन्हें जाके बता दीजे, प्लीज. देखो, बिटा, जिद नहीं करते हैं. अब अपने पापा को देखो, पूड़े जीवन भर साली के दुखान में सेल्समयनी की. क्योंकि मेरा बेटा अच्छे घर जाये. हमेशा खोश रहे. पापा, मुझे ऐसी कोई खुशी नहीं चीए, मुझे आपको तकलीफ दे. पागल, तुम्हारे खुशी से मुझे क्या तकलीफ होगी? तु तो मेरा बच्चा है, मेरा बेटा है. है ना? डॉक्टर, छे साल हो गए हमारी शादी को. और एक साल से तो आपके चक्कर काट रहे हैं. फिर भी बच्चा नहीं हुआ. आप ट्रीटमेंट करवाएए. और भगवान पर भरोसा रखिए. सब अच्छा होगा. और लोगों का क्या है? लोग तो बाते ही करते ही रहते हैं. बाहरवाले क्या? अब तो रिष्चदार भी हमें ताना मानने लग गए. सब बोलते हैं कि सबको बच्चे हो रहे हैं, बस हमारा ही बच्चा नहीं हो रहा. हम जब मढ़ जाएंगे, तो हमारी चिता को आग लगाने वाला भी कोई नहीं होगा. सुनिये, आपको डॉक्टर समेता ने जवाब नहीं दिया ना? देंगे भी कैसे, जिसका इलाज उसके हाथ में है, उसमें डॉक्टर कर भी क्या सकते हैं? अगर आप दोनों को भगवान में आस्ता हैं, तो मैं आपकी मदद कर सकती हूँ. पहले भी बहुत लोगों की कट चुकियों. कैसी मदद? आप लोगों को बच्चा ही चाहिए, ना? चारों तरफ भै का माहूल है. लखनव में जनता सडक ही नहीं, घर में भी असुरक्षित है. पता नहीं कब कहां से आकर वो हत्यारा उन्हें अपना शिकार बनाए. क्नुषित में अपनाए. को की कर लुवेश है. वेंगी अपन वेंगा. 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 सर, मेरे पापा कल दोपेर दो बज़े घर से निकले थे, और अभी तक नहीं लोट है, उनका फोन भी स्विच्ट आप है, हमने हमारी रिष्टिदारों से, उनके दोस्तों से, वो जहां काम करते हैं, वहां भी हर जगा पता किया, पर वो कहीं नहीं मिले, मुझे उनके लिए अब टड़ लग रहा है, सर्. अवे तो चौबिस घंटे हो भी नहीं है, आवे काम कीजिए, चौबिस घंटे के बाद आईए. सर्, मेरा नाम एडवोकेट दिप्ती वर्मा है, अगर आपके इस चौबिस घंटे की टाइम लाइन के चलते, मेरे पापा को कुछ हुआ ना, तो याद रख्ये, आपको इसका जवाब पोट मे रेना होगा. देखिए, चौबिस घंटे के पेले, मिस्सिंग कम्पिलेट लेना बनता तुरू ही है, लेकिन फिर भी मैं लेख लेता हूँ. देखिए, आप गवराहिमल, आउतार भैस सब जल्दी आ जाएंगे. यह सवना आपकी वज़े से हुआ है, आपके कार की डिमाड की वज़े से आपका इतना परिशान रहते थे. आपके. इस लड़के से श्यादी करना चाहता है, इसे बोलने की तमिस्वी भी नहीं है, चल्ट. भाइस, भाइस, आप. अंकल, आप, आप ठीक्टो है ना? आप ठीक्टो है ना? आपक, याप्या हूँ? तलाप, तलाप. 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 पुर्यगर के रिखिए, तलाप. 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 पापको, पापको क्या हुआ? आपक, प्रुग जाईया, शांती रखिए. आप सबको पताचिल जाएगा. यह गोल्ड और बिल्ड लागा पैसा और घड़ी मिली है, सर. एविडेंस को सिल करो, पड़ी से वापस जीपें डालो. क्या चल रही है? इस बहां चल रहा है? पापको कहा लेगे जा रहे हैं आप? कुछ बताएगी है आप हमें, फिर पापा को क्यो पकड़ा हुआ है आपने? आपने उस अत्यारे के बारे में तो सुना होगा ना? जो लखनो में इनोसेंट लोगों को मार कर लुट पाट कर रहा है. वो सीरियल किलर? और वो सीरियल किलर कोई और नहीं, आपके पापा है. पाप? कुछ भी, कुछ भी बोल रहे हैं आपको. मेरे पापा एक शरीफ सीधे साथे इनसाने साथ मडर खुद कबूल किये हैं. मेरे पत्यासा नहीं कर तकते हैं. आपको कोई गलत पैमी होई है. इनकर जाओंगी है. आपको बहुत कर रहे हैं, आप मेरे पापा को ऐसे नहीं लेके जा सकते हैं. द्यान से देखिए, यह है वो दरिंदर जिसने साथ मासूम लोगों की हत्या किये. आप कुछ कहना चाहिए इन मडर्स के मामले में? क्या आपको कभी किसी पर तरस नहीं आया? जवाब दीजिए. कुछ तो जवाब देकर जाएए, आपको जवाब देनों का जवाब दीजिए. जवाब देजिए. ध्यान से देखिए, सारी के दुकान में काम करने वाला, इतना साधार अर्था दिखने वाला आगली, साथ मासूम लोगों का हत्या आ रहा है. मेरे पापा, जो किसी सा उची आवाज में बात तक नहीं कटते हैं. आपने उन्हें सीरियल किलर बना दिया? बनाया नहीं है. उन्होंने अपना जूरूम खुद कबूल किया है, और खुद सबूत में बरामत करवाया है. कबूल नहीं किया, करवाया गया है. टॉचर करके. सब, प्लीज, आप… तित्थी, मैंने ये केस बारी की से पढ़ाया. सारे सबुत तुम्हारे पापा के खिलाव है, और उन्हेने कन्फेशन भी दिया है, कोई चांस नहीं है. सब, मेरी बात सुनिया, ये पूरा केस ही जूटा है. यहाँ पूलीस फाउल मेंगा. पूलीस, मैं ये केस नहीं लड़ सकता. सौरी. सब, बट मेरी… मैडम जी, मैं समझ सकता हूँ, बड़ा मुश्किल है ये, कि पूलीस को पीछले एक साल से जिस्टियाल किलर की तलास थी, कोई और नहीं, बल्कि आपके पापा हैं. नहीं है मेरे पापा के लड़. मैं कोट जाओंगी और इस बात को साबित करूंगी, पर हार नहीं वाने की. जरूर जाए ये दिप्री जी, ये आपका हक है. पर एक बात याद रखिएगा, कोट में भी ये बात साबित होगी, कि साथ लोगों को मारने वाला, कोई और नहीं, बल्कि आपके पापा हैं. धितिजी, धितिजी, क्या आपको कभी एहसास हुआ कि आपके पापा एक सिरेल किलर है, जिर्मने इतने लोगों के हत्या करिए, क्या आपको कभी एहसा डर लगा? धितिजी, धितिजी, उन्हेंने खुद अपने जर्म कबूल किया है, कोई बड़ा वकिलों का केस नहीं लेगा, क्या करने वाली आप, क्या सोचा आगे आपने अपने अगला मूज? जैसा कि आप देख रहे हैं, भी तक इस केस में कुछ नहीं बोल रही है, कोई वड़ा वकिलिंका केस नहीं लेगा, आगे क्या करने वाली हैं भी किसी को नहीं बता, पर हम आपको सारी अबेक्स बेते रहेंगे. पुलीस ने मेरे पिता अफ्तार वर्मा को आठ अगस्त 2022 को किटनाप किया, टॉर्चर किया और जबरदस्ती उनसे वो जुर्म कुबूल करवाये, जो उन्हेंने किये ही नहीं थे. अब्जेक्शन, माय लॉट. यह बिना किसी पुकता सबूत के पुलीस पर इंजाम लगा रही है, जैसे पुलीस कोई किंड़ापी गैंग चला रही है. विस दीप्ती आपने अपने पिता की missing complaint लिखवाई थी? यह है मेरे पिता की missing complaint की copy, जो हमने लिखवाई थी. बावजूद इसके, पुलीस ना हमें दो दिन तक कुछ इंफर्म नहीं किया. कैसे इंफर्म करता, यह ओर आउनर? अक्यूज ने दो दिन तक मुही नहीं खोला. कौन है, कहा रहता है, क्या करता है? दो दिन तक, वो मेरे पिता से उनका नाम, पता, यह सब जानने के लिए, उन्हें टॉचर करते रहें. जब पुलीस मेरे पिता को घर पे लेके आई थी, तो उनकी क्या हाला थी? वो अपने पेरों पे चल भी नहीं पा रहे थे. कौन है आपना गवाद? मैं लॉड, मैं कोट को उनकी लिस्ट दूँगी, पेश ही करवाऊंगी उनकी. दीपती जी, कोट में मनगणत काानिया नहीं, सबूत चलते हैं, जो अपतार वर्मा के खिलाब, पुलिस के पास और जो कोट में पेश किये गए. कौन से सबूत? वो गोल्ड क्यूब, घड़ी, पैसे जिसमें खून लगा हुआ था, जो खुद पुलिस ने हमाए घर पे प्लांट किया है, क्यूंकि ओनेस्ली ना उनके पास फॉरेंसिक टीम थी, और ना ही सर्च वारंट. सर, वारंट और फॉरेंसिक रिपोर्ट के लिए हमने बोला था, लेकिन उसमें लेट होने वाला था, हमें एविडेंस को सेक्योर करने थे, ओर्डर था कि एविडेंस के साथ छेड़चाड की जा सकती है, अच्छा, इसी लिए उनको पूरे परिवार को हॉल में बंदग बनाना पड़ा, और पुलीस खुद बेड्रूम में जाके सबूत लेके भी आगे, एविडेंस कलेक्शन की कोई रिकॉर्डिंग नहीं की गई, सर रिकॉर्डिंग भी की है, और कोट में सब्मिट भी किया है, आयो अब्जेक्टी और ओनर, यहां जास रिकॉर्डिंग की बात हो रही है, वह पुलीस ने खुद की है, किसी ओथराइज्ड वीडियोग्रफ है कि थुरू नहीं हुई है, वहाँ दीपती जी वहाँ, कभी आप कहती है कि रिकॉर्डिंग हुई नहीं है, फिर आप कहती है कि पुलीस ने रिकॉर्डिंग कर ली है, ओथराइज वीडियोग्राफ ने रिकॉर्डिंग नहीं की, आपका अब्जेक्शन किस बात पे है, वीडियो की क्वालिटी पे यह अच्छा नहीं दिख रहा है, दीपती जी, अगर हम मान बिले कि आपके पिता इनिसेंट है, फिर भी पुलिस के पास क्या कारण है कि वो उन्हें जूटे केस में फसाएगी, अपने रेप्यूटेशन को बचाने के लिए, हम सब को पता है, पिछले एक साल से पुलीस किलर को नहीं पकड़ पाई है, फिर अचानक एक दिन उन्होंने मेरे पापा को पकड़ा और जेल में डाल दिया, जबकि एक्चिली सीरियल किलर अभी तक बहार घूम रहा है, साथ लोगों का मडर हुआ है, सच का जानना ज़रूरी है, जो पुलिस इंविस्टिगेशन में सामने नहीं आ पाया है, ये कोर्ट और देती है कि इस केस की जाच क्राइम ब्रांच से करवाई जाए, ताकि सच जनता के सामने आ सके, कोर्ट डिस्मिस्ट पुलिस की साख जो पहले से दाव पर थी, कोर्ट के फैसले से उसे बड़ा जटका लगा है, सीरियल किलर केस जाच में गड़बड़ी के आरोप के बाद केस क्राइम ब्रांच को सौब दिया गया है, इस उमीद के साथ की सच सामने आएगा, जो किलर पिछले एक साल से पूरे शहर के लिए खौप बना हुआ था, पुलिस की नीम दोड़ायवी थी, किश्यन और अनीता के मड़र के दो खंटे बाद यतनी आसानी से उसको अरहस्ट कर लिया था हुँने, कैसे? आसानी से नहीं सर, पिछले एक साल से दिनराप एक कर रखा था हमने, फिर उस दिन जब मुझे डबल मड़र की खबर मिली, मैं फॉरण क्राइम स्चीन के लिए निकला, रास्ते में मुझे उतार दिखाए दिया, बहुत यजी ब्याप कर रहा था हुँ, इसके कपड़ों पर खुल लगा हुआ था, हम उसे पुष्टाच के लिए पुली स्टेशन ले गए, जहां उसने कबूल किया कि मडर्स उस नहीं किये, और उसने मुझे ये भी बताया कि मडर वेपन कहां चुपाया हुए, उसके बाद उसने इसके पहले पांच मडर भी के बादे कबूल किये, पहला देश राज, दूसरा फौजिया और उसकी बहुष शीबा, चौथा की रन और पांचवावमका, फिर उसके बाद हमने उसके घर की तलाश ली जहां और भी सबूत में, सर, हमने जब इन केसेस के सबूत और गवाहो को क्रोस वेरिफाई किया, तो सब मैच कर रहे थी, किशेन और अनिता के घर से लूट हुई थी, वो सारा सामन मिला? उसने सिर्फ ये बताया कि उसने गहने चुराया थे, तो वो अभी भागते वक्त कही रास्ते में गिर गया, पर उनके घर से तो अच्छी कासी लूट हुई थी और उसने सिर्फ गहने कबूल किये, और तुमने बड़ी आसानी से उसमें यकीन कर लिया, उसने बाकी की चुरी कबूल नहीं कि, लेकिन साथ मडर्स कबूल कर लिया, सर उसने जो मुझे बताया, मैं आपको वही बता रहा हूँ, बल्ला ना तुम्हारे पास कोई पुखता सबूत है ना कवा, ना मडर्स का और ना अफ्तार की करफतारी का, सर, आप मुझे पर शक कर रहे हैं? शक नहीं कर रहा हूँ, फैक्ट बता रहा हूँ, फैक्ट, जैसे दो दिन तक अफ्तार तुमारी कस्टडी में था, लेकिन तुमने उसकी फैंब्ली तक को नहीं बताया, सर, हमने कोड को बताया था, कि उसने अपनी पहचान को छुपाने के लिए, दो दिन तक मुझ नहीं खुला, तो फिर तुमने टोर्चर करके उसका मुझ खुलवाया, अब भी पुलिस डिपार्टमेंट से हैं, जानते होंगे, साथ मड़ करने वाला क्रीमनल, प्यार से तुम मुझ खुलेगा नहीं, तो कुल मिलाकर तुम ये एकसेप्ट कर रहे हो, कि उसने कबूल किया नहीं, तुमने उसने कबूल करवाया, सर, इस केस के फाइल आपके पास है, आप देख सकते हैं, अरविंद, आखरी बार पुछ रहा हूँ, इंविस्टिकेशन में कोई गरबढ़ी हुई है, कोई फॉल्ट में? नो सेर, आतार ही वो स्रियल के लिए, जिसे हम पिछले एक साल से तलाश कर रहे थे, जो बहुत मुश्किल से पकड़ा गया है, सर्म, मैं तो अपनी बेटी दीपती की शादी के लिए, पैसों का इंतिजाम ना हो पाने के वज़े से परेसान था, बहुत बहुत साब, यह पुराना सोना है, मेरी मजबूरी इसलिए हम इसको बेच रहे हैं, अगर थोड़ा बहुत और ज्यादा हो जाए, मैं तो देख लीजी आप, मैं इससे ज्यादा नहीं हो, साफिन, सर्म, मैं भाग नहीं रहा था, मैं तो परेसान हूँके रोट के खिनारे बैठा था, तबी इंस्पेक्टर साब की गाड़ी वहां के रुखी, हलो, यहां क्या कर रहा है? पुचने साब, वो ठक गयते तो बैट गये आँपे. घर की दरेतों मारा? साब, यहां पास में हैं आगे. चल बैट, गड़ी, मैं भी उधरी जा रहा, छोड़ देता हो तुम. पियाई एर्विंद का कहना है कि जब उन्होंने आपको पकड़ा, तो आपके कपड़ों पर खुण लगा था. किशन और अनीता के खुण से सने वो कपड़े उन्होंने हमें दिये. तो पिरे उन्हों खुण कहां से आया? सर, यह तो हमें नहीं मालूम सर. वो मुझे पकड़ के थाने ले गए. और वहावन उन्होंने हमारे सारे कपले उतरवा दिये. और साब, दो दिन तक हमारे साथ महारपीट करते रहे. बोले कि मैं जो कहता हूँ, वो कबूल करो. चल्ब, बेंगोल, बेंगोल! और साब, बेंगोल! शाब, अमनेने बूट नहीं किया. शाब, सुरू, साब. अबें कबूल कर ले, वोर नहीं हांसे जिन्ना लेशे था. अगर मैं कबूल नहीं करता, तो सच में वो मुझे जान से मार देंते, साब. किश्यन और अनिता के मडर के अलावा, आपने पांच और मडर के अवर कंफेंस किये. ये तो मुझे पता भी नहीं था, साब. मुझे यहां बोलते गए, मैं साहिं करता गया. मुझे नहीं पता था, कि वो मुझे सीरियल किलर बना देंगे, साब. और फिर वहां से वो मुझे मेरे घर ले गए. अन्दर से वो घड़ी, सोना और रुपए निकाल के लाए. और साब, मुझे जूटे केस में फसा दिया. लेकिन वो ऐसे क्यों फसाएंगे? उनके के दुश्मनी है आपके साब? साब, मेरे किसी से दुश्मनी क्यों होगी? मैं तो एक साड़ी के दुखान में मामूली सा सेल्समेन हूँ. मैंने जीवन में कभी चुए नहीं मारे. और मैं साथ कून क्यों करूँगा साब? मैं क्यों करूँगा साथ कून? मेरी वज़े से मेरी प्लेटी की सादी टूट गई साब. इससे ज़्यादा बुरा क्या होगा साब? इससे ज़्यादा मेरे लिए और क्या बुरा होगा? घबराये मत. अगर आप सच मुझ उन्दरदोश हैं, कुछ नहीं होग आपके साथ. हम बारी किसे जाज करेंगे? एक तरफ तुम कह रहे हो कि तुमने ठीक से कुछ देखा नहीं, अंधेर आता, ऐसा था, वैसा था. इसके बावजूद तुमने पुलिस को ब्यान दे दिया, कि तुमने अफ्तार को किरन का मडर करके उसके घर से भागते वे देखा. क्यों? सर, मैंने उसे मडर करते वे नहीं देखा था. मैंने बस किसी को भागते वे देखा था. और ये बात मैंने जब किरन का मडर होए, तो पुलिस को बताई थी. उन्होंने मुझे एक फोटो देखा ये और बताया कि तुमने जिस आत्मी को देखा, वो यही था. मुझे लगा अच्छा है, पकड़ा गया है. तुमने बने भाइगे एक फिलर को देखा था? यह, सर. यह यह वो? वो सकता है, सर. यह क्यूजी में दुकान बंद कर रहा था, और भाया गल्यों में आगे निकल गए थे. और जैसे मैने उनकी चीके सुनी, पीछे मुड़के देखा तो एक आद्वी भागतावा जा रहा था. वया, वया, क्या हो, वया? यह घड़ी तुमारे भाइगे? यह, सर. पक्काया यहाँ इसमें वीटाव उनकाया? ऐसे दिख्तिती, शायद, सर? शायद. यह घड़ी तुमने बनाई है? हाँ, नहीं मतलब मैं जुवेलर हूँ, तो यह तो काम है, सर मेरा. घड़ी बनाने का? हाँ, घड़ी का मतलब गहने. विकास, ऐसे नहीं बोले गए, इसके भी क्यूब बनाने पड़ेगे. अटे, नहीं, नहीं, सर, मैं बताता हूँ. यह, मैं नहीं बनाई थी, सर. किसके कहने पर? वो याद नहीं है, सर. अच्चे से याद करके बता. इसके कहने पर? नहीं. इसके कहने पर नहीं, तो किसके कहने पर बनाएंगे? बऺ जोटा बायान के दिया पुलिस को इसके कहने पर बनाईए? अरे, sir. अरे, sir, यह क्यों पुलिस नहीं बनवाय थी, sir? और जूटा बायान भी पुलिस नहीं दिलवाया था? चल, क्या हो गया, sir? चल चल, बताड़ा. अरे, sir, मैंने कुछ नहीं किया, sir. सर, सम्झों सर्व बात को, सर. मेरे करियर में ये पहली वार था, कि हम अपने ही डिपार्टमेंट के, अपने ही साथी की इन्वेस्टिकेशन का सच पता कर रहे थे. लेकिन लगातार पढ़ला, अफ्तार की तरफ जुखता जा रहा था. बावाजी उदिस्के, चार्च में अभी तक सबकुछ 50-50 था. किशन, अनीदा के मड़र केस के इन्वेस्टिकेशन तुम्हें किसने दी? ओफिशन, क्यापिर कोई पर्सनल सोर्स था? उससे क्या फर्क पिड़दाएज? बताता हूँ. अचानते है, उसे? मिथलेश कुमार, पुलिस ड्राइवर. इसने पुलिस को इन्फरॉम करने के बजाए, अपने पर्सनल नंबर से, तुम्हारे पर्सनल नंबर पर कॉल करके, मडर की इन्वेस्टिकेशन चत्ति. मिथलेश कुमार उर्फ, तुम्हारा ड्राइवर. मिथलेश कुमार उर्फ, विक्टिम अनिता का मु बोला थाई! हाथ तो इसे डिरेक्ट पथा चला. इसने भूजे डिरेक्ट कॉल किया तक इसमेए क्या हो गया? हुआ ये कि क्राइम सीरेल क Sugler की तरह किया गया अगर ये उसी ने किया तो वह एक बार फिर त्मारे हात से निकल जया तुमने ये भी जानने की कोशिश्च नहीं की कि कि किसी ने सीरेल कुपी करके फाइदा उठाने की कोशिश तो नहीं की तुमने बस आन अन्फानन में अफ़तार को उठाया और एक डबल मटर केस को सीरिल किलर केस से जोड दिया स्टिर विस लिए कि पिछले एक साल से सीरिल किलर की हड़ी जो तुम्हारे गले में अठकी थी किसी ना किसी तरह से वो निकल जाए बस सर ऐसा कुछ भी नहीं अच्छा एक बात बताओ देश राज मटर केस में जो सी सी टीवे फुटेज उसमें किलर का चेहरा नहीं देख रहा तुमने यह कैसे डिसाइड कर लिया कि वो अफ़तार है सर मैंने डिसाइड नहीं किया अवतार ने खुद कबूल किया था ठिक वैसे ही ना जैसे कि उसने बाकी के मटर्स कबूल किया है यह यह है अवतार की मेडिकल रिपोर्ट एक महिने से जादा हो गया है उसकी अंधरूनी चोट भरी नहीं है अभी तक बरकरार है अगर वह कबूल नहीं करता है तो शाय तो मुसको कसड़ी महीं मार देतें सर अवतार नहीं अनिता और सीशन का मडर किया है और मडर वेपन उसने खुद ब्रामत करवा है वही रोड ना जिसमें बिलट के निशान तक नहीं है फिंगर ब्रेंच की दोबात ही कुछ और है त सर उसने जान बुछ करके रोड को पानी के तंकी में चुपाया था ताकि ब्लड और फिंगर फिंगर फिनिस दोनों दूर जाया है वाह किलर तो बहुत स्मार्ट है और सेम टाइंपर बेवकूब भी क्योंकि उसने चोरी के गहने बेचने के बज़ा है उनकी कोल्ट कुब बनवाकर अपने घर में रख लिया किरन मडर केस के विटनेस माला उसने तुमें नहीं बताया बल्कि तुमने उसे बताया कि उसने जिस भागते वे आदमी को देखा था वो अफ्तार है ठीक वैसे ही जैसे ओम के भाई दिनेश को तुमने बताया कि उसने भी जिस भागते वे आदमी को देखा था वो अफ्ता इन दोनों ने तो अफ्तार को पहचाना भी नहीं, मडर के वग जोनोंने स्टेटमेंट दी थी, उसमें भागते वे आदमी को अफ्तार के साथ रिप्लेस करके उसे ब्यान की शकले देकर उनके स्टेटमेंट पर साइन लेगी, दिनेश ने अपने भाई की घड़ी तक को नही की पहचाना है. Sir, पता नहीं अभी यह दिनों जूट क्यों बोल रहे हैं? जूट वो लोग नहीं बोल रहे हैं? यो तुम बोल रहे हो, जिस जुएलर से तुमने गॉल्ड क्यूब बनवाई है उसने बयान दिया है, कि अव्तार ने गॉल्ड क्यूब नहीं बनवाई है, बल्कि पुलिस ने बनवाई है, और पुलिस ने उससे जुटा बयान लिक्वाया है. चीक, मैं मानता हो कि इस सेरियल क्रियर केस में मैंने उसे गलत तरीके से फ्रेम किया, ताकि ये सीरियल क्लियर केस का सरदर्द हमश्या के लिए खत्म होगे, पर ये सच है से, क्या नीता और किशन का मडर अवतार नहीं किया है? बस कर, अर्विन, बस कर. कुछ तो शर्म कर, यार. एक डबल मडर केस को सीरियल क्लियर मडर केस के साथ जोड़कर, तुम्ने ना सिर्फ इस केस को खुला छोड़ दिया है, बल्कि उस सीरियल क्लियर को भी मैसेज दे दिया है, कि तु आजाद है, जो चाहे करना चाहे, कर, हम तुझे ढूंडी नहीं रहे हैं, हम तो ओल्ड़ी क सीरिफ और किशिन के मडर कीया है, प्लिज़, फ़िज़, वहाँ, सेखुबू. अगर अव्तार ने किशॉनों और अनीता के मडर नहीं किया, तो फिर किसने मारा हों लोगों को? रिपर ने? विकास, यह पहले के बांच मड़र काफी पहले हुए है, और यह दोनों मड़र अभी हुए है, हो सकते हैं क्राइम से हमें कुछ मिल जाए, हमें इस केस पर आज से ही, बल्कि अभी से लगना होगा, केस से रिलेटेड जो भी मैटीरियल है, उसके अच्छे से जाच करनी होगी और ज़रा पता करो, कि अफ्तार का अनीता और किष्ण के साथ कोई क्रणक्शन है क्या है, ओड़े, सरु. गर्मा-गर्म पकोड़ी, नूम, हाथ गंदे है ना, पहले हाथ दूलो. यह तो किष्ण और अनीता क्या करें, तुम्हों क्या कर रहे हैं? उनका घर था, अब यह हमारा घर है, और हमसे ही पूछने हमारे घर में कि हम कौन है, आप लोग कौन है? पुलिस, क्राइम ब्रांच. सर, मैं वह, मैं शुबम मिश रहा हूँ और यह मेरी बीवी माधुरी, और मैं किष्ण का छोटा सगा भाई हूँ. बाई हो तो तुम्हार आपना भी तो खर होगा, मैं क्या कर रहा हूँ? सर, हम रेंट पर रहते थे तो भाईया भावी के मडर के बाद यह खर खाली हो गया. और वैसे भी कुछ टाइम पहले तक हम यही रहते थे. तो पर यहां से खाली कर के गई क्यों? खाली किया नहीं था, करवाया था. जब तक वो लोग दुबई में थे, तब तक हम से रखवाली करवाया इस घर की. और जैसे ही वापस आगे, लाद मार के निकाल दिया हमें. और वैसे भी सर, अब तो यह घर खंडहर ही होता ना. उसे बैता रहे ना, कि हम लोग यहां रहे हैं. कम सकम घर की देखवाल हो जा रही है. वो दुबई जाये के वापस? सर, वो आना ही था ना? अब दीदी के खर्चे इतने ज़्यादा थे, कमाई इतनी कम थी, तो आना तो पड़ेगा ना? तुम काम क्या करते हैं? मैं काम डून रहे हैं, सर. गड़ देख़े हैं, बिखाम. चलिए. चलिए. सर. किषिन की लाज मिली थी, यहाँ पर. और अनीता की यहाँ पर. सर, फ्लोर पे ब्लड ट्रेल को देखके लग रहा है कि, यहाँ से अनीता की बोड़ी को गसीट के लिए जाकर वहाँ पर रखा गया. सर, पूरा घर बेखरा पड़ा था. लगता है, यह मटर्स रूट के राधे से किया गया. वोड़ीस को तुम लोगोने पहले देखागा? जी. क्या टाइम वहता था? यही कुछ साड़े-जारा के आसपास का. रात के साड़े-जारा बज़े, तुम लोग यहां क्या करने आया थे? यहां यहां नहीं आया थे. हम लोग खाना काका टहलने के लिए निकले थे. को देखा कि दर्वासा खुला हुआ है, तो मैंने सोचा अंदर चल कर देखता हूँ. किशन और अनिता की किसी के साथ कोई दुश्मनी थी? उनके किसी से क्या दुश्मनी होगी? तुलब पीची आए. सर्! अफ्तार जी, कैसा महसूस कर रहे हैं आप घर वापस आकर? घर आकर और अरिवार के लोगों से मिलके बहुत अच्छा लग रहा. तब आपके खिलाव थे, पर आपकी बेटी ने आप पर भरोसा दिखाया. कुछ कहना चाहेंगे दीप्ती जी के बारे में? मैंने तो उम्मेदी छोड़ती थी, लेकिन मेरी बेटी देप्तीने, मुझे बचाली, वर्णाम बैतु, जेल में पड़े-पड़े, मरे जाता. देप्तीजी. पापा हमेश्या से कहते थे, कि मुझे एक बहुत बड़ा केस मिलेगा. मुझे नहीं पता था, कि मैं पापा के लिए केस लड़ूंगे? जुपोजा, वेटा, सारी जिंदगी तेरे पापाने तेल्टी संगास किया. लेकिन आज, आज तुने अंका कर्स चुका दिया, बिटा. नहीं, मा, मैं मर भी जाओना, तब पापा का कर्स कभी ने चुका सकते. वेल्कुम बैक! और कैसे है मेरा बिटा? विल्कुल ठीक. आज आने में आपने कुछ ज़्यादा देर नहीं कर दिया? हाँ, कुछ आज एक्स्ट्रा काम था, इसले थोवा लेट हो गया. वैसे पापा, साटेड़ी संड़ी को आपको ऐसे क्या काम होता है? बेटा, वही काम बेटा, जिससे कुछ एक्स्ट्रा पैसे आ सके, ताकि हम आपको एक बड़ा वकील बना सके. किशन का भाई शुवाम और उसके पत्ने को टेड़ी कीड़ नहीं लग रहा है? टेड़ी कीड़ तो है, इन दोनों पत्धी-पत्ने के बारे में पता करो. ओड़ी, सिर्म. एक बाद मुझे बहुत परिशान कर रही है. क्या से? अगर अफ्तार सीजेल किलर नहीं है, तो इसका मतलब यह है कि सीजेल किलर अभी भी आजाद गुम रहा है. और वो किसी और को भी अपना विला शिकार बना सकता है. शुवंके बारे में इंक्वारी करते हैं, जब्वो पेले किषण के घर पैर रहता था था, तो उसका आयदेन किसी से बहुत जगड़ा होता था. किषण और उर नहीं तो दुबाई परहा है थे. तो अपर जगड़ा किस्के साथ होता था. उसी से, जो शुरू से इस केसमें को जादे इंट्रेस्ट लेड़ा है. मितलेश? सर, मेरा कोई पर्सनल इंट्रेस्ट में था? वो तो पिछली बार देदी जब राखी पर एंड़िया आया थी, उन्होंने बोला था मुझे. रानो, बेटा, इधर आओ, देखो, मैं तुम्हारे लिए क्यो लेकर रहा है? वाँ, थैंक्यू, तावजी. एक मिए, एक मिए, एक मिए, एक मिए, एक मिए. यह तुम्हारी है, नाइतो. अइया, जब हम दुबई में होना, तो आपने यहां पर चक्कर लगाते रहा करें. अरे, शुबं, रहतु रहा है यहां पर. यही तो दिक्कत है, कि वो रह रहा है. मुझे तो डर लग रहा है कि हमारे जाने के बाद वो इस खर पर कपसा कर लेगा. अनिता के फ्रेज में चिकन था, यह पता है तुम्हें? वहाँ, सर, वो मेरे सामने ही सीज़ किया था, उन्हों. फोरण सीकर रिपोर्ट में आया है कि उस चिकन में जहर मिला था. चुए मान ने के दबाई. पर तुम और अर्विन तो अफ्तार को सीलेट किलर बना रहे परतुलेवे. आम शियूर वो रिपोर्ट कि इसने देखी तक नहीं होगी. लेकिन सर, वो चिकन तो दीदी जीजा जी ने नहीं खाया था. यह तुम्हें कैसे पता? क्योंकि उसी रात दीदी ने मुझे फोन करकर चिकन खाने के लिए बुलाया था. अनीता तुम्हें जहर देकर मानना चाहती थी? होसकता सर, दीदी को पता ही ना हो कि चिकन में जहर है, क्योंकि वो चिकन दीदी ने नहीं बनाया था. फिर? देकर गया था. कौन देकर गया था? सर, आप किसकी बात सुन रहे हैं? मुझे तो लगता है कि ईसी ने मेरे भईया और भावी को मारा है. और अब मुझे जेल भिजवाकर इस घर पर कभजा करना चाहता है. मतलब? दीदी, इतनी परिशान हो, तो मेरे बच्चे को गोद लेलो. सर, सर, ऐसा तो मैंने दीदी का दिल रखने के लिए कहा था. ऐसे कोई किसी को अपना बच्चा देता है क्या? आप इससे पूछी ना, यह जरीला चिकन क्यों लेकर आया था? सर, वो चिकन हमने भी खाया था, लेकिन हम तो नहीं मरें ना? वो तो मुझे माधूरी ने बोला था कि जाकर भाईया भावी को दे दो. मेरी मत मारी गई थी, जो मैं उन्हें देने के लिए चला गया. तो यह सारी के सारी प्लैनिंग तुम्हारी थे? सही, मैंने अपने बच्चे के लिए किया था. मुझे लगा था कि उनके ना तो बच्चे हैं और ना होंगे. और कलको यह घर मेरे बेटे को मिल जाएगा. लेकिन फिर वो अपने बच्चे के लिए इलाज करवाना शुरू कर दिया, वो लोगने. मादरी, मादरी ने तुम्हें क्या किया? अंकरो यह ड्रामा, लेके चलाओ तुम्हें को. वहाँ खबर लेते हैं उनकी. साहाँ, साहाँ, साहाँ. और्तु, यह मत सोचना कि तुम्हें बच गया है. सीलियर किलर की एक-एक टिटियल पता थी तुझे. किशन और अनीता का मडर बिल्कुल वैसा ही हुआ है. मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, सार. अगर किया है, तो सोचले, नौकरी तो जाएगी, जाएगी. अंदर भी जाएगा, वो भी लंबा. अगर वाकई में अनीता और किशन के डबल मडर्स में इनका हाथ हुआ तो, तो हमारे मुश्किलें और भी बढ़ने वाली हैं. क्योंकि वो सीरियर के लार, यानिके रिपर, अभी विक्कुले आम खुम्रा है. शुभम और मादुरी के पास मडर्स का मोटेव है. और उस रात के इनकी अक्टिविटी से भी लग रहा है कि यह लोग मडर्स कर सकते हैं. लेकिन अभी तक इस बात पर अड़े हुए हैं कि इनका इस मडर्स में कोई हाथ नहीं है. शुभम और मादुरी तो सस्मेक्ट हैं, लेकिन हमें मितलेश को भी धिहान में रखना होगा. इक बात मेरी समझ में नहीं रही है, किनो ने एक रेंडम आदमी अफ्तार को ही क्यों अरेस्ट कया? सर, अफ्तार के वारे में कुछ और भी वात बता चली है. यह बात सही है, कि एक सिंपल सा आदमी है, साड़ी की दुकान में एक सेल्समेन है, लेकिन सर, इसके अलावा यह साथ-ाथ साल पहले थेटर भी करता था, एक्टिंग का शौक था इसे, सेड़े संड़े इसके शो भी होते थे, लेकिन सर, यह एक्टिंग में कुछ खास अच्छा नहीं था, इसलिए एक्ष्टा अन्निंग के लिए मेकप आर्टिस बन गया, इसके थेटर के दोस्तों के कहना है, कि मेकप बहुत अच्छा करता था, कोई भी गटेब लिए सकता था, अलाग अलाग भीज बदले में मायरता है, सर, आप डवी की बेरेकिंग में उस देखी? क्या नहीं उसे? जैसी करनी वैसी भर्नी का ताजा उधारण है, लखनाउ सीरियल किलर केस का मम्मुन, जब वो दबे पाउ अपना अगला शिकार करने जा रहा था, लोगों उन्हें उसे देखा और उन्हें शक हुआ, गुस्ताई भीड ने कॉलोनी में घुस कर उसे इतना मारा, कि मौके पर ही उसकी मौत हो गो, सर, यह तो बच्चा है, माइनर है, इसकी हालत देखके लगता नहीं है कि यह किसी बच्चे को भी कंट्रोल कर सकता है, सर, मुझे लगता है कि भीड ने गुस्से में आके फिर एक बच्चे की जान ले ली, सुच्वेशन को कंट्रोल करना पड़ेगा, इस रीबा ने पूरे शहर को पैनिक कर दिया, लोग इतने डरे रहे हैं कि किसी की भी जान लेने पर बार होएं, सर, अनीता वो किशन के कॉल रिकोर्ड आ गया है, उनके कॉल रिकोर्ड में किसी बाबा का नमबर तो नहीं मिला है, लेकिन एक नमबर है ज़स्पर मडरवाले देन किशन ने कई वार कॉल की है, और लास्ट कॉल राथ 11 बजी के आसपास हुए है, कौन है वो? राधा, उसी क्लिनिक में नर्सरे जहां पर किशन अनीता का लाज़ करवा रहा था, इस राधा के टच्च में एक बाबा वी है, और इनके कॉल रिकोर्ड के अकॉर्डिंग, मडरवाली राथ इन दोनों की लोकेशन, किशन के घर के आसपास के थी. अटोनो! अरे, चोड़े! अरे, अरे, चोड़े! मैंने विख्या किया? मुझे क्यो लग्या? यहापप, चोड़ी! चोड़े! सुम्मुझे यहाँ क्यो लग्या है? मैंने क्या किया है? सब पता चैन्जायक. उदर देखो. लुकेश! गुट! काफी समझदार हो दोनों, अब डिरेक्टली पूछ रहा हूं. मार खाके बोलोगे या फिरा मार खाये? बलो! सर, अनीता और किशन, मुझे क्लिनिक में मिलते हैं. अगर आप दोनों को भगवान में आसता हैं, तो मैं आपकी मदद कर सकती हूं. कैसी मदद? सर, ख्लिने कैसी जगे थी, जहां पर लोग बच्चे के लिए कितना भी पैसा लुटाने के लिए तेयार होती थे. मैं उन्हें बाबा की पट्टी पड़ाती थी, पर उसके लिए पूजा करनी होगी. वो भी पुरी शद्दा के साथ. मैं करूँगी, बाबा. ऐसी पूजा से हम पचास हजार तक निकला लजजी थे. जो वो दोनों पैसे देने के लिए पियार थे, तो पर उन्हें दोनों को मारा क्यों? हमने उन्हें नहीं मारा, सर. ड्रामा मत करो, क्योंकि यह पदा चल चुका है हमें, तुम दोनों गए थे वहापर. हम वहाँ पसे पूजा करनी के लिए गए थे, सर. हमारे पहुँचने से पहले वहाँ पर कांड हो चुका था. पागल होईयो, जो होना था, वह तो हो चुका है. हम खाली हाथ क्यों जाएं? सर, हमने सिर्फ चोरी की है, किसी को मारा नहीं है, सर. चोरी का समान का है? सर, हमारे पास है, हम देदेंगे, हम सब देदेंगे, सर. पता ही ज़्यादा किमती है, लेकिन चोरी कि यह ना, आट से दस लाग रुपरे मिलेंगे, चाहिए तो बूलो, यह तो रुखो. सर, खबरी ने टिप दिया, अनिता की सोने की चूड़ियां चोर बजार पे बेची गई है. पेचने और खरीदने वाले की कोई इंफरमेशन? खरीदने वाले की है, बेचने वाले की वो बता है. सर, राधार बाबा ने जो समान चोरी किया था, उस समान में यह साड़ी भी मिली है. जो ठीक उसी दिन खरीदी गई थी, जिस दिन अनिता और किशन का मर्डर हुआ था. इसमें साथ सिले पाई उस पे डेट भी पड़ेगी है. हाँ, सर, इस साड़ी हमारी दुकान से खरीदी गई है. लेकिन इसका फाउल लगाने के बाद घर बेजनी थी. इसलिए उस दिन दुकान बंदोने के बाद हमने बेजी थी. दुकान गब बंद होती है आपकी? दुकान नौ बजे बंद हो जाती है, साथ. लेकिन सब समिखते समिखते दस बज जाते है. इस साड़ी को देने कौन गया था? दिप्ति, तुम्हें अपने फादर को नियाए खिलवाना था ना? मिल जाएगा. मतलब? मतलब ये खुद बताएंगे. ये ये न वो साड़ी? जो तु अनिता को डिलिवर करने उसके घर गया था? और जब आमने तेरे से पूछा कि किशान और अनिता को जानता है क्या? तो क्या बोला तुने? कि तुने उनको कभी तेखा नहीं? इतनी कमजोर यात दाश्ट है तेरी? देखी, आप मुझे फ़सा रहे हैं. मैं मीडियाम जाकर बोलूँगा कि आप लोग मुझे जवर्दश्ट… अभी बाहर मीडिया से जाकर मैंने बोल दिया ना कि ये सारी की-सारी प्लैनिंग तेरी बेटी की थी? तो चुथरा टाइम लगा है उसे अपना नाम बनाने में, उससे कहीं कम टाइम लगेगा उसका नाम खतम होने में. अब बोल, अकेले जेल जाएगा. शाफेर अपनी बेटी के साथ. दीप्ति, दीप्ति मेरी बेटी मेरा, मेरी जान है. उसके लिए बड़े घर का रिस्ता आया. तो मुझे लगा कि मेरी बेटी बड़े घर जाएगी तो जीवन बर खोश रहेगी. पर उन्होंने साधी में 20 लाग की कार मांग दी. मैं बहुत परिशान था. कुछ समझ में नहीं आ रहा था. फिर सेट जी ने ये साधी डिलीवर करने के लिए दी. और मैं सोचते सोचते कब वहां पहुंच गया आप? मेडम जी आपके साधी, एक बार ठेक से चेक कर लीजिए. तभी मेरी नजर उन गहनों में पली. उसके गहने मेरे दिमाग में घूंगते रहे. कि अगर ये गहने मुझे मिल जाएंगे, मेरी बेटी की शादी अच्छी से धूंगदाम से हो जाएगी. मैंने उन डोनों का महाँ ड़का दिया. मैंने उन्हें मार कर उनके सारे गहने ले लिये थी. और मैं इतना डर गया था. डर के मारे इधर उदर भटक रहा था. और तभी वहाँ पुलिस की गाड़ी आ गई. तो एक आम आदमी, इसना बड़ा क्राइम करके तुन्हें पुलिस को भेवकूव बनाया. कैसे? सर, मेरी बेटी वकील है. अब उससे केस के बारे में बात्चीत होती रहती थी. तो मुझे समझ में आ गया था कि पुलिस को कैसे गुमाना है. गुमाया तो बहुत तुन्हें, लेकिर अब तेरी बारी है. देशराज, फोजिया, शिबा, किरन, ओम के मडर करने में तुने अपनी मेकप आटिस होने का फाइदा उठाया. चेहरा बदल-बदल के मडर किये तुने, ताकि कोई देखे भी तो बात में पहचान ना पाए. साब, मैं मेकप आटिस्ट था, पर मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, किशन और अनीता के मडर्स अफ़तार वर्मा ने कबूल कर लिये हैं, इसके पुक्ता सबूत भी है हमारे पास, पर बाकी के पाँच मडर्स वो हमेशा की तरह डिनाय करता रहा, हाला कि हमने बहुत कोशिश की, पर साबित करना हमारे लिए असान नहीं था, इसके बावजूद हम आज भी पूरी कोशिश कर रहे हैं उन केसे को सोल्व करने की, जैहिन! कोका पासिए तरह बातिस झाल, चिसम emotionallybody जैँज चैँआ़गे एway झाल, चिया जाविए